हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? तो बहुत क्विक अपडेट देना है आपको। सबसे पहला तो आपको पता चल गया होगा कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने 75% क्राइटेरिया को कहा है कि ये एज it is रहेगा, यानी इसको स्क्रूड करने की कोई बात नहीं किया गई। अब Class 12th में यार बहुत सारे बच्चे होते हैं जो डमी स्कूल से पढ़ाई करते हुए रहते हैं, उनका सपना होता है कि सिर्फ आईआईटी JEE में मुझे जाना है, ठीक है। तो आईआईटी JEE में जाने के लिए वो 12th को इतना अच्छे से करते नहीं। और अगर 12th की बात करें तो 12th में बेसिकली क्या होता है कि यार आपको पहले तो प्रूफिंग अच्छे से आना चाहिए, ठीक है, डेरिवेशंस बहुत अच्छे से उसको स्टेप बाय स्टेप लिखना है। उसके बाद उसमें जो न्यूमेरिकल है, चलो आप न्यूमेरिकल तो बना लेते हो, लेकिन जो स्टेप है ना कि गिवन, if, assumption, उसका डायग्राम, ये सही नहीं बनाते हो, तो आप अगर जिस पर्टिकुलर सवाल में 6 नंबर पाना चाहिए आप उसमें 2 नंबर या 3 नंबर पाकर रह जाते हो। तो ऐसी कंडीशन में आपके जो बोर्ड के परसेंटेज होते हैं वो 75% के ऊपर नहीं बन पाते हैं। तो JEE Main और, और आईआईटी ये कहता है कि भाई आप हमारे यहाँ एडमिशन लेने के लिए सक्रिय नहीं है। अब बच्चा बड़ा ही डर जाता है कि सौरभ भाई इसका कोई उपाय नहीं है, मैं तो दिन रात इतना मेहनत किया लेकिन मेरे फिर भी 75% नहीं बने, तो क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। तो ध्यान से सुनिएगा और मुझे आप लोग बताइएगा कितने लोग हैं, देखो सच्चाई एक्सेप्ट करो, इसमें झूठ क्या है, कितने लोग हैं जिनका 75% से नीचे आया है, कमेंट करना, ठीक है। और इस वीडियो के माध्यम से मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। Let's see. तो 75% के अगर मान लो आपका नीचे आया है मार्क्स, तो आपके पास अवेलेबल ऑप्शंस क्या हैं। देखिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं और जो CUET से मिलने वाले क्वेश्चन कॉलेजेस हैं और स्टेट कॉलेजेस जो हैं, वो कॉलेजेस में कुछ कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो 75% के नीचे वाले बच्चों को भी एडमिशन लेते हैं। अब जैसे कुछ प्राइवेट कॉलेजेस हैं यार जो एडमिशन तक नहीं लेते अगर आपका 75% के नीचे आया। जैसे आपने बिट्स का नाम सुना होगा, बिट्स पिलानी, वो 75% क्राइटेरिया नीचे वाले बच्चों को एडमिट ही नहीं करता है। कुछ ऐसे बोर्ड एग्जाम हैं जिनको आप देखकर सेम ईयर में, सेम ईयर में अपनी रैंक बदल सकते हो, सेम ईयर में अपनी रैंक सुधार सकते हो। कैसे, देखो ध्यान से। जैसे मान लो कोई 12th का बच्चा है, 12th के बच्चे ने इस बार एडवांस का एग्जाम दिया, एडवांस में उसको सीट मिल गया, ठीक है, लेकिन उसका 75% नहीं आया है। तो अब उसको क्या करना होगा, अब उसको दो ऑप्शन उसके पास। ऑप्शन नंबर 1 कि वो एक ओपन बोर्ड से पढ़ाई करे, ठीक है, ओपन बोर्ड से एग्जाम देगा। तो ये ओपन बोर्ड से एग्जाम देते ही आप अगली बार इस सेम ईयर में आपका कुछ नहीं होगा, अगली बार क्या करोगे आप, अगली बार फिर से JEE Advanced दोगे और इस बार जब JEE Main और JEE Advanced का फॉर्म ऑफ अप्लाई करोगे तो आप NIOS board का मार्कशीट अपलोड करोगे, ये मार्कशीट आप अपलोड करोगे, या जो बच्चे Class 12th में 75% क्राइटेरिया नहीं फुलफिल कर पाए हैं वो इम्प्रूवमेंट एग्जाम दे सकते हैं। इम्प्रूवमेंट एग्जाम उनके लिए होता है, जैसे सपोज करो आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और उसके बाद म्यूजिक और मान लो इंग्लिश, ये आपके पांच सब्जेक्ट है जिसमें आपने पेपर दिया है। सपोज करो आपको लग रहा है कि फिजिक्स में यार मेरे 70 आए, 100 में से 70 आए हैं, केमिस्ट्री में 60 आया, मैथ में 40 आया है, आपको इंप्रूवमेंट देना है, आप एक में भी दे सकते हो सेम बोर्ड से, लेकिन NIOS बोर्ड में आपको पूरा एग्जाम फिर से देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि फिजिक्स केमिस्ट्री में अच्छा है, NIOS में मैं मैथ दे दिया तो मेरा रिजल्ट बन जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होगा। दोनों बोर्ड अलग अलग है। अगर आप इंप्रूवमेंट CBSE बोर्ड से दोगे तो आप किसी एक में, किसी दो में, किसी तीन में या पांचों में दे सकते हो। इसका फॉर्म नवंबर अक्टूबर के पास रिलीज होगा, आप फॉर्म भरो, CBSE को भेज दो, विथ पैसा वैसा देके, उसके बाद आपका सेम जैसे बोर्ड का एग्जाम होता है ना वैसे ही आपको जाना पड़ेगा। सेम जैसे बोर्ड का एग्जाम होता है, बस आप ड्रेस में नहीं जाओगे क्योंकि आप किसी भी स्कूल में वो भेज देगा, आपको क्या पता चलेगा। तो इंप्रूवमेंट दे सकते हो, जो बच्चे फेल हैं वो कंपार्टमेंट दे सकते हैं, कंपार्टमेंट का भी एग्जाम यहाँ पर होता है। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं सौरभ भैया ऐसा कुछ नहीं, मैं तो बहुत अच्छा लिखा हूं, तो आप चैलेंज भी कर सकते हो, चैलेंज भी कर सकते हो। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बोलूंगा कि भाई 12th का रिजल्ट के बाद आपको सिर्फ एक काम करना है, जो मैं बता रहा हूं उस पर थोड़ा सा प्रकाश डालिए, इधर उधर की बातों पर ज्यादा समय मत वेस्ट करिए, कुछ होता नहीं है। 12th में 75% नहीं आया है, कोई बात नहीं, अभी आपकी उम्र कोई कमाने खाने की या हो नहीं गई। और अगर आप इस बार JEE Main JEE Advanced निकालो तो अगली बार निकालोगे, ये भी यथार्थ सत्य है। तो कुछ मत करो मेरे बंधु, जस्ट अपनी पढ़ाई करो, ड्रॉप ले लो, ठीक है, ड्रॉप ले लो। और जब आपने गलती कर दिया तो उसका भुगतान ऐसे ही होगा। ड्रॉप ले लो, इंप्रूवमेंट एग्जाम दे दो। इंप्रूवमेंट एग्जाम के लिए अभी थोड़ा सा जब ड्रॉप ईयर में आ जाना तो जो आपने गलती की है, गलती मतलब जैसे आपकी राइटिंग अच्छी नहीं, उस पर थोड़ा सुधार करो। आप राइटिंग सुधार कर लिए तो थोड़ा सा उसको जो स्टेप मार्किंग वाले सिस्टम है उस पर ध्यान दो, और जो ज़रूरत है उसका इम्प्रूवमेंट एग्जाम भर दो। इम्प्रूवमेंट एग्जाम नवंबर दिसंबर के आसपास आप CBSE की वेबसाइट पर देखो मिल जाएगा। नवंबर दिसंबर के आसपास आप भरो एग्जाम के लिए। एंड जैसे एग्जाम के लिए आप भर रहे हो, कोशिश ये करो कि जब भी आपका बोर्ड का एग्जाम है उसका 10 से 15 दिन पहले लिखने की एबिलिटी डेवलप कर लो, है ना। PYQs लगा लो, सिंपल पेपर लगा लो, काम बन जाएगा। या बहुत ज़्यादा है, नहीं हो पा रहा है, कुछ बोर्ड वगैरह अच्छा नहीं गया है और आपको लग रहा है कि मैं JEE के लिए नहीं बना हूँ, तो सिंपल बात है, CUET का एग्ज़ाम दो, या स्टेट कॉलेज में चले जाओ, या यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ लो, या गवर्नमेंट एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर लो, या डिप्लोमा कर लो, ठीक है, या आईटीआई कर लो, आईआईटी नहीं आई आईटीआई की बात कर रहा हूँ, या कुछ और बीएससी कर लो आप, ठीक है, बीएससी कर सकते हो आप, बीएससी के बाद बीए कर सकते हैं, बीकॉम के अंदर अगर आपका एंट्री हो पा रहा है तो आप बीकॉम कर सकते हो, जिस जिस आप ब्रांच में रिस्पेक्टिव वो कर सकते हो। तो चूज करना बड़ा सिंपल है। और अगर ये नहीं अच्छा लग रहा है तो एक बार आप एन आई ओ एस बोर्ड के बारे में देख सकते हो, इसकी वेबसाइट पे जाओ, कॉल करो, सारी डिटेलिंग ये लोग दे देंगे। तो यही तीन ऑप्शन बचता है एक बच्चे के पास, इससे ज़्यादा कोई ऑप्शन नहीं। और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए let me know in the comment section, मैं फटाफट उसको बना दूंगा। Bye, love you all.